हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की तेरह बड़ी खबरें, तेरह बड़ी अपडेट्स जो है आप सभी के लिए लेकर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। तो दोस्तों स्कूल कॉलेज विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर बड़ी खबर रहने वाली है, बड़ी अपडेट जो यहाँ पर रहने वाली है। और दूसरी अपडेट है यहाँ पर दोस्तों, HPU जो है आज जारी करेगा इनकी मेरिट लिस्ट। आगे देखें तो एक दिसंबर से ऑनलाइन होगी इनकी परीक्षाएँ। यहाँ पर निकले हैं दोस्तों बम्पर भर्तियाँ, जल्द करें आवेदन। तो वो सब मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। इसके अलावा दोस्तों और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको जो है वीडियो में देखने को मिल जाएंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा तभी आपको पता चल चल पाएगा। ओके, अगर आप स्किप करोगे तो हो सकता है कि कोई इंपॉर्टेंट अपडेट जो है आपसे छूट जाए। और अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की पहली अपडेट। दोस्तों ये रही, शिक्षा विभाग में एक से 11 दिसंबर तक छुट्टियों पर रोक, सत्र के चलते उच्च शिक्षा निदेशालय ने जारी किए निर्देश। विधानसभा के शीतकालीन सत्र के चलते शिक्षा विभाग जो है एक से 11 दिसंबर तक अधिकारियों और कर्मचारियों की छुट्टियों पर रोक लगा दी है। सात से 11 दिसंबर तक धर्मशाला में तपोवन में होने वाले सत्र के चलते उच्च और प्रारंभिक शिक्षा विभाग शिक्षा निदेशालय ने प्रस्तावित छुट्टियों को और टूर पर रोक लगाने के निर्देश जारी कर दिए हैं। रविवार और अन्य छुट्टियों के दौरान भी कर्मचारियों को बुलाया जा सकता है। अधिकारियों के टूर पर भी रोक, रात आठ बजे तक देनी पड़ेगी ड्यूटी। विधायकों ने भी अब तक भेजे हैं पैंतीस सवाल। तो ये दोस्तों यहाँ पर एक अपडेट है। ओके, और शिक्षा विभाग ने विधानसभा में लगे सभी प्रश्नों के जवाब जल्द तैयार करने को कहा है। विभाग की हर शाखा में कम से कम एक अधिकारी इस दौरान रोजाना सुबह आठ बजे ऑफिस में होना चाहिए। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पर अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये रही, हिमाचल में एक दिन में आए पाँच सौ चौरासी कोरोना केस। शिमला में सबसे अधिक दो सौ, मंडी में बानवे, कुल्लू में सत्तर, कांगड़ा में उनासठ और चंबा में इकतालीस केस। आज बारह मरीजों की गई जान, मृतकों की संख्या हुई चार सौ पचपन, कुल संक्रमितों का आंकड़ा हुआ तीस हज़ार सात सौ चालीस, एक्टिव मरीजों की संख्या हुई छः हज़ार सात सौ बहत्तर। आज जो है पाँच सौ चौहत्तर हुए ठीक और अब तक जो है तेईस हज़ार चार सौ चौरासी मरीज हुए ठीक। दोस्तों ये है कोरोना की लेटेस्ट अपडेट। और अगर आप पूरे दिन की देखना चाहते हो, ऑफिशियल भी देखना चाहते हो, तो आप मेरे Telegram चैनल के ऊपर विजिट कर सकते हो। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates. इसके अलावा आप मुझे ट्विटर के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, I card में ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा।
तो ये थी दोस्तों कोरोना की लेटेस्ट ऑफिशियल अपडेट। चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। दोस्तों ये रही नेक्स्ट अपडेट, कुछ वैकेंसी से रिलेटेड है। तो लीगल कंसल्टेंट्स की रिक्तियाँ करें आवेदन। प्रवर्तन निदेशालय वित्त मंत्रालय में यहाँ पे ये वैकेंसी है दोस्तों। लीगल कंसल्टेंट संविदा, पदों की संख्या दोस्तों छियालीस, आयु सीमा अधिकतर जो है बयालीस वर्ष, ठीक है। और पोस्टिंग देश में निदेशालय के किसी भी कार्यालय में। सैलरी है अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ। कहाँ से आपको अप्लाई करना है? Enforcement directorate dot G O V dot in से जो है आपको अप्लाई करना है। और यहाँ पे आप अपनी पात्रताएं देख लेना, कहाँ पे क्या पात्रताएं इन्होंने मांगी हुई हैं, ठीक है। अंतिम तिथि विज्ञप्ति के आधारित प्रकाशन से पैंतालीस दिन तक, ओके, एडवर्टीजमेंट निकलने से पैंतालीस दिन तक, ओके। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, एक और वैकेंसी है जूनियर इंजीनियर सिविल की, और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम यानी कि एन सी आर टी सी में ये वैकेंसी निकली हुई हैं। जूनियर इंजीनियर दो civil N E seven, okay. Vacancies हैं बावन, आयु सीमा अट्ठाईस से अट्ठाईस रखी गई है अधिकतम, और बाकी आप देख लेना, ठीक है। और पात्रताएं सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा और अन्य पात्रताएं यहाँ पे होनी चाहिए। N C R T C dot in से आप अप्लाई कर सकते हो, और चयन प्रक्रिया आप सब कुछ वहाँ पे देख सकते हो इनकी वेबसाइट के ऊपर। और आखिरी डेट यानी कि लास्ट डेट जो है वो है चार दिसंबर दो हज़ार बीस, और इसके लिए ऑफलाइन आपको आवेदन करना है दोस्तों, ठीक है। और चलिए अभी नेक्स्ट एक और वैकेंसी है आपके लिए, और ये आएगी आपके हिमाचल में, ओके। चलिए दोस्तों, सिक्योरिटी गार्ड के 200 पदों पर जल्द होगी भर्ती, कुल्लू के युवाओं को नौकरी का मौका, 20 तक मांगे आवेदन। तो कोरोना काल में जिला कुल्लू में बेरोजगारों के लिए अच्छी खबर है। Messrs Messrs security and intelligent services India limited A twenty eight twenty nine Okhla industrial area New Delhi की ओर से सिक्योरिटी गार्ड के 200 पदों को भरा जाएगा। चयनित उम्मीदवारों को तेरह से सोलह हज़ार रुपये तक मासिक वेतन दिया जाएगा। इसके साथ अन्य सुविधाएं भी प्रदान की जाएंगी। इन पदों को रोजगार कार्यालय कुल्लू के माध्यम से भरा जाएगा। इन पदों के लिए पात्र युवक अपना युवक उम्मीदवार अपना बायोडाटा 20 नवंबर शाम 5 बजे तक जिला रोजगार कार्यालय कार्यालय कुल्लू में प्रस्तुत कर सकते हैं। जिला रोजगार अधिकारी मनोरमा देवी ने कहा कि सुरक्षा गार्ड के लिए शैक्षणिक योग्यता दसवीं पास रखी गई है। उम्मीदवार की ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर या इससे अधिक, वजन 55 किलोग्राम या इससे अधिक होना चाहिए और अभ्यर्थी की आयु 21 से सैंतीस साल के बीच होनी चाहिए। चयनित उम्मीदवारों को बिलासपुर, कुल्लू, सोलन, बद्दी, नालागढ़ और चंडीगढ़ में काम करना होगा। वेतन तेरह से सोलह हज़ार रुपये के बीच दिया जाएगा। और बाकी आप देख सकते हो सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। चयनित हुए अभ्यर्थियों को E P F, E S I, gratuity pension व बीमा की भी सुविधा प्रदान की जाएगी। तो ये कुछ दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। कुल्लू में संपर्क किया जा सकता है, रोजगार कार्यालय जो कुल्लू है वहाँ पे संपर्क किया जा सकता है। उन्होंने जिले जिला के युवाओं से इस अवसर का लाभ उठाने की अपील की है। तो ये कुछ दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट है। तेरह से सोलह हज़ार रुपये वेतन समेत अन्य सुविधाएं मिलेंगी। इक्कीस से सैंतीस साल आयु ठीक है, तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। ये रही दोस्तों ये डेट शीट है, ठीक है, तो आप देख लो। नौवीं दसवीं की मुख्य परीक्षाएँ आठ और जमा दो, एक जमा एक दो की नौ दिसंबर को होंगी ख़त्म। नौवीं दसवीं की डेट शीट है ये दोस्तों, ठीक है। ओके, चलो नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, नहीं बदलेगा 2021 में जेईई मेन और नीट का तरीका। देश के सभी इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में दाखिले के लिए आयोजित होने वाली जेईई मेन और नीट परीक्षा के तरीके में 2021 में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। साथ ही नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए का कहना है कि जेईई मेन की जनवरी में होने वाली परीक्षा की तारीख सीबीएसई की बारहवीं कक्षा के परीक्षा कार्यक्रम के आधार पर तय होगी। अगली तारीख जो है सप्ताह तय होने की जाने की उम्मीद है। एनटीए महानिदेशक विनीत जोशी के मुताबिक फिलहाल दोनों राष्ट्रीय स्तर की प्रवेश परीक्षाओं जेईई मेन और नीट 2021 की परीक्षा पद्धति में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। ओके, तो ये भी दोस्तों एक मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट है यहाँ पर। और यहाँ पे कहा गया है कि एनटीए भी उसके आधार पर जी है अपनी दोनों प्रवेश परीक्षाओं की तारीख तय करेगा। ओके, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट है दोस्तों ये भी। चलिए नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। दोस्तों डीएलएड भाग एक दो का पुनर्मूल्यांकन और पुनर्निरीक्षण का परिणाम घोषित। स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से जुलाई 2020 में संचालित की गई डीएलएड भाग एक और दो की परीक्षा का पुनर्मूल्यांकन और पुनर्निरीक्षण का परिणाम जो है घोषित कर दिया गया है। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि संबंधित परीक्षार्थी इस परिणाम को बोर्ड की वेबसाइट पर देख सकते हैं। इसके अलावा बोर्ड कार्यालय के दूरभाष नंबर पर भी संपर्क कर जो है जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों एक अपडेट। चलिए नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं। तो ये रही दोस्तों एक दिसंबर से ऑनलाइन होंगी नौवीं से जमा दो कक्षा की सेकंड टर्म की परीक्षाएँ। शिक्षा विभाग ने जारी की डेटशीट, मोबाइल फ़ोन से वंचित विद्यार्थियों को घरों पर दिए जाएँगे प्रश्न पत्र। दोस्तों प्रदेश के सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं कक्षा की परीक्षाएँ एक दिसंबर से होंगी। सेकंड टर्म की इन परीक्षाओं को ऑनलाइन ही लिया जाएगा। शिक्षा विभाग ने इसकी डेटशीट जारी कर दी है। मोबाइल फ़ोन से वंचित विद्यार्थियों को घर पर प्रश्न पत्र मुहैया करवाए जाएँगे और ऑनलाइन परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों को व्हाट्सएप के माध्यम से पासवर्ड से लोग प्रश्न पत्र भेजे जाएँगे। निर्धारित समय में परीक्षा पूरी करने के बाद विद्यार्थियों को व्हाट्सएप के माध्यम से आंसर आंसर शीट जो है उसकी फ़ोटो लेकर शिक्षक को भेजनी होगी। घर बैठ कर परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों की निगरानी का जिम्मा अभिभावकों पर सौंपा गया है। जिन विषयों को हर घर पाठशाला कार्यक्रम में नहीं पढ़ाया जा रहा और शिक्षक अपने स्तर पर उन विषयों को पढ़ा रहे हैं, तो ऐसे विषयों की परीक्षाएँ स्कूल स्तर पर 10 से 14 दिसंबर के बीच होंगी। ओके, और नौवीं और दसवीं कक्षा के मुख्य विषयों की परीक्षा 8 दिसंबर और जमा एक और जमा दो की कक्षा के मुख्य विषयों की परीक्षा 9 दिसंबर को समाप्त होंगी। तो ये भी दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट अभी देख लेते हैं।
दोस्तों रही तो सरकारी स्कूलों में अब 26 से 30 नवंबर तक बढ़ सकते हैं छुट्टियाँ। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर ये रहने वाली है। एक दिसंबर से शुरू होने वाले सेकंड टर्म परीक्षाओं के चलते बंद रहेंगे स्कूल। तो प्रदेश के सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों की 26 नवंबर से नियमित कक्षाएँ शुरू करने के आसार कम हैं। मतलब 26 से आगे भी आपको हॉलीडेज़ हो सकती हैं। एक दिसंबर से प्रस्तावित सेकंड टर्म परीक्षाओं के चलते स्कूलों में 26 से 30 नवंबर तक छुट्टियाँ बढ़ सकती हैं। प्रदेश में होने जा रहे पंचायत चुनाव के चलते शिक्षा विभाग 15 दिसंबर तक परीक्षा की प्रक्रिया पूरी करने में जुटा हुआ है। ऐसे में 26 से 30 नवंबर तक स्कूल खोलने की संभावना कम है। हालाँकि 23 नवंबर को दोस्तों कैबिनेट की बैठक है, उसमें जो है कॉलेजों में नियमित कक्षाएँ खोलने का भी फैसला हो सकता है, ठीक है। मतलब कॉलेज कॉलेज मतलब कॉलेज की रेगुलर क्लासेस लगाने का भी कैबिनेट में फैसला हो सकता है दोस्तों। तो कॉलेज के लिए भी ये एक इम्पोर्टेंट अपडेट है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आने हैं कि कॉलेज कब से ओपन होंगे, स्कूल कब से ओपन होंगे। तो दोस्तों तेईस को आपका ये फैसला कॉलेज और स्कूल के लिए आ सकता है। ओके, आगे देखते हैं। तो प्रदेश के सरकारी स्कूलों में एक दिसंबर से नौवीं से बारहवीं कक्षा की परीक्षाएँ ऑनलाइन लेने का फैसला हुआ है। ऐसे में 26 नवंबर से नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों को नियमित कक्षाओं के लिए स्कूल में बुलाने के आसार कम हैं। बीते दिनों स्कूल खोलने पर भी 20 से पच्चीस फीसदी विद्यार्थी ही आए थे। कोरोना के मामले बढ़ने पर सरकार ने 11 से 25 नवंबर तक शिक्षण संस्थान बंद करने पड़े हैं। ऐसे में पहली दिसंबर से शुरू होने वाली परीक्षाओं को देखते हुए 26 से 30 नवंबर तक स्कूलों में छुट्टियाँ बढ़ाई जा सकती हैं। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है, ठीक है। चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। दोस्तों मेरिट पर मिलेगा एमबीबीएस बीडीएस में प्रवेश, आज विश्वविद्यालय जारी करेगा सूची। और प्रदेश के मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में नीट यूजी 2020 के प्राप्तांक के आधार पर ही प्रवेश मिलेगा। इसके लिए विश्वविद्यालय की ओर से शुरू की गई प्रवेश प्रक्रिया में बुधवार दोपहर बाद तक ऑनलाइन श्रेणी के हिसाब से मेरिट जारी की जानी है। इसके आधार पर ही सरकारी और निजी मेडिकल और डेंटल कॉलेजों की सीट का आवंटन किया जाना है। विश्वविद्यालय की ओर से जारी जा रहे सीट आवंटन की प्रक्रिया के लिए 12 नवंबर तक 2750 ने जो है ऑनलाइन आवेदन इसके लिए किया है। पिछले वर्ष करीब इकतीस सौ ने एमबीबीएस और बीडीएस कोर्स में प्रवेश के लिए प्रदेश के संस्थानों में प्रवेश के लिए जो है आवेदन किया था। बताया जा रहा है कि इस बार नीट में छात्रों के अधिक प्राप्तांक के कारण मेरिट में मेरिट के भी हाई रहने की उम्मीद है। पिछले सत्र में एमबीबीएस में चार सौ सड़सठ जो है कट ऑफ रही थी, जबकि बीडीएस में 425 कट ऑफ गई थी। इसके बाद ऊपर जाने की उम्मीद है। तो ये एक इम्पोर्टेंट अपडेट है और इसके इस बार ऊपर जाने की उम्मीद है। एमबीबीएस और बीडीएस की प्रवेश और काउंसलिंग के शेड्यूल के मुताबिक 19 नवंबर को आवेदनकर्ताओं से इंस्टीट्यूट ऑफ को लेकर जो है पसंद पूछी जाएगी। तेईस नवंबर को नीट में प्राप्त अंक और भरी श्रेणी गई श्रेणी के मुताबिक सीट आवंटन लिस्ट जारी कर दी जाएगी और इसमें ऑनलाइन लेटर जारी कर 26 तक संस्थान में ज्वाइन करने का समय दिया जाएगा। तो यहाँ पर प्रदेश में जो है दोस्तों छः सरकारी मेडिकल कॉलेजों में 120 के हिसाब से 720 मेडिकल की सीट उपलब्ध है, जिनका आवंटन मेरिट के आधार पर होना है। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो सोलन के निजी मेडिकल कॉलेज में 150 सीट की काउंसलिंग होगी। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट सब कुछ यहाँ पे बताया गया है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है कि परीक्षा नियंत्रक HPU के साथ ही अलग से प्रवेश और काउंसलिंग कमेटी गठित की है। तो ये यहाँ पे कुछ सीटों की संख्या बताई गई, कहाँ पे कितनी सीटें हैं। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों देख लेते हैं। ये रही एमए एजुकेशन में आवेदन का मौका, एक और मौका। केंद्रीय विश्वविद्यालय धर्मशाला की ओर से शैक्षणिक सत्र 2020-21 के लिए एमए शिक्षा कार्यक्रम में रिक्त सीटों के लिए फिर से आवेदन मांगे हैं। इस दौरान वे उम्मीदवार जो किसी कारणवश पहले आवेदन नहीं कर कर सके थे या दस्तावेज प्रवेश शुल्क जमा करवाने में असफल रहे थे, वे अब जो है आवेदन दोस्तों कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को 17 से 25 नवंबर तक लाइव लिंक पर ऑनलाइन पंजीकरण फॉर्म जमा कर फीस फीस जो है भरनी है और आवेदनकर्ता विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर ही अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। विश्वविद्यालय की ओर से निर्धारित पात्रता मानदंडों के अनुसार चयनित उम्मीदवार की सूची जो है विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर 27 नवंबर को अपलोड कर दी जाएगी और उसके बाद उनको फीस जो है जमा करवानी पड़ेगी। ओके, तो ये दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तरफ से, तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर विजिट करके देख सकते हो। ओके, तो ये थी आज की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.